श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, हम सभी जानते हैं कि कल नवरात्रि का शनिवार है और नवरात्रि के शनिवार की दिव्य रात्रि में आपको मात्र 9 लौंग का बहुत ही अचूक उपाय करना है। 9 लौंग साबुत होनी चाहिए, फूल वाली होनी चाहिए, खंडित नहीं होनी चाहिए। ये उपाय करने मात्र से आपके जीवन की समस्या दूर होगी। किसी भी प्रकार की समस्या हो, चाहे आपके संतान से जुड़ी कोई समस्या हो, चाहे आपके जीवन में किसी भी प्रकार का संकट हो, आपका व्यापार ढंग से नहीं चल रहा है, आपके घर में क्लेश होता है, तो ये सब इन उपायों से दूर होने वाला है। आज के इस वीडियो में हम आपको तीन महा उपाय बताएंगे। ये तीनों महा उपाय लौंग से करना है और ये इतने अद्भुत और चमत्कारिक उपाय हैं, जैसे आप करेंगे वैसे आपके जीवन में इसका प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। बहुत ही आसान से सरल से ये उपाय हैं। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके, समझ करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें और भगवान शिव के यदि आप सच्चे भक्त हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखिए, कल नवरात्रि का चौथा दिन भी है, यानी कि माँ कुष्मांडा की पूजा अर्चना का दिन है और इनकी सिद्धियों से, इनके उपायों से आपके जीवन में रोग शोक दूर होते हैं, आयु यश में वृद्धि होती है। देवी कुष्मांडा को अष्टभुजा देवी कहा जाता है। देवी कुष्मांडा की 8 भुजाएं हैं, जिनमें देखो कमंडल है, धनुष बाण है, कमल पुष्प है, शंख है, चक्र है, गदा है और सभी सिद्धियों को देने वाली जपमाला है। माँ के पास इन सभी चीज़ों के अलावा हाथ में अमृत कलश भी है। इनका वाहन सिंह है और इनकी भक्ति से आयु, यश और आरोग्य की प्राप्ति होती है। यदि आपके जीवन में किसी भी प्रकार से तकलीफ है तो आज के आपको ये लौंग के सुंदर से उपाय आपको करना चाहिए। ध्यान रखना, ये उपाय आप जब भी करेंगे, अंत में उपाय करने के बाद 11 बार एम ह्रीम देवे नमः इस मंत्र का जाप करना है। ये मंत्र बीज मंत्र है माँ कुष्मांडा का। देखिए, नवरात्रि के पहले दिन शनिवार के दिन आपको पहला उपाय क्या करना है, देखो देखिए सबसे पहले उपाय में आपको 9 लौंग लेना है। ध्यान रखना है, ये 9 लौंग जो होंगे ना, आपको सिंगल लेना है, यानी कि आपको जोड़े से नहीं लेना है, मात्र 9 लौंग लेना है, ठीक है। के साथ में लेंगे एक खाली दीपक और दीपक के अंदर आपको रखना है कपूर। कपूर के टुकड़े कर लेना, 9 टुकड़े कपूर के करना, ठीक है। साथ में लेना है सरसों का तेल। अब बहुत ध्यान से इस उपाय को समझना। आप क्या करेंगे, आपके घर के मुख्य द्वार के वहाँ पर आ जाएंगे आप, ठीक है। घर के मुख्य द्वार पर आ जाएं, एक प्लेट ले लें और प्लेट के ऊपर ये दीपक रख लें, प्लेट ले लें, प्लेट के ऊपर दीपक रख लें, ठीक है। दीपक के अंदर आपने कपूर डाला है और आपको लेना है हाथ में 9 लौंग लेनी है, फूल वाली, खंडित नहीं होनी चाहिए, सीधे हाथ में रख लें। और उसके बाद अब क्या करेंगे, बहुत ध्यान से समझना। एक लौंग को, ये उपाय कब करेंगे, सूर्यास्त के बाद, देखिए, आज के इस वीडियो में जो तीन उपाय बता रहे हैं वो तीनों उपाय आपको रात्रि में ही करना है, सूर्यास्त के बाद, ठीक है, सूर्यास्त के पहले नहीं करना है। आगे आपको बात समझ में। देखो करना क्या है, आपको एक लौंग हाथ में लेना है, उस लौंग को सरसों के तेल के अंदर डुबोकना है और उसके बाद जैसे ही आप दीपक के अंदर डालेंगे तो ओम एम रीम क्लीम चामुंडा विच्चे इस मंत्र का जाप करना एक बार और दीपक के अंदर डाल देना, ठीक है। इस प्रकार से नौ लौंग पर नौ बार आप जाप करना और सरसों के तेल के अंदर डुबो करके ही आपको ये लौंग जो है आपको, आपको दीपक के अंदर रखना है। अब ये जो दीपक है आप कहाँ पर रखेंगे, आप आपके घर के मुख्य द्वार के बाहर आ जाना, जो मेन गेट होता है ना लकड़ी वाला, उसके बाहर आना और आपके घर के, जैसे आप घर की तरफ मुख करके बैठेंगे तो आपका जो सीधा तरफ है वहाँ पर इस दीपक को रखना है। बहुत ध्यान से समझना, सीधा तरफ जहां आपका है वहां पर आपको ये दीपक रखना है, ठीक है। आपने जो नौ लौंग डाल रखी है, अब आपको क्या करना है, इस दीपक को प्रज्वलित कर देना है। आपको उस दीपक को ना तो उठाना है, आपको ना तो उस दीपक को जलते हुए छूना है, विशेष इस बात का ध्यान रखना। ये उपाय करने से आपके जीवन में जो भी शनि से जुड़ी कोई तकलीफ हो रही हो, देखो शनिदेव से अगर शनि की साढ़े साती हो, शनि की ढैया हो तो वो भी शांत होती है, साथ ही साथ शनिदेव भी प्रसन्न होते हैं क्योंकि सरसों के तेल से शनिदेव प्रसन्न होते हैं, ठीक है। और उसके बाद जीवन में किसी भी प्रकार का संकट हो, किसी भी प्रकार की समस्या हो, वो सब इस उपाय से दूर होगी। घर की जितनी भी नकारात्मक चीज़ें हैं, नकारात्मक शक्तियां हैं, वो जैसे ही ये दीपक जलेगा वैसे ही इस दीपक के साथ जल करके समाप्त हो जाएगा। तो ये जो उपाय है आपको करना है रात्रि में। देखिए दीपक जल करके शांत हो जाएगा, उसके बाद उसी दिन उसी रात्रि में आपको ये जो दीपक है पीपल के वृक्ष की जड़ में आपको रख करके आ जाना है। ध्यान रखना, उसी दिन पीपल के वृक्ष की जड़ में रख करके आ जाना। बस इतना सा उपाय करना, वो दीपक आपको बाद में उपयोग में नहीं लेना है, वो दीपक आपको पीपल के वृक्ष की जड़ में रख करके आना है। आगे आपको बस समझ में, ये उपाय बहुत ही खास है, नवरात्रि के शनिवार की रात्रि पर आपको करना है। देखिए दूसरा उपाय, ये भी आपको नवरात्रि की शनिवार की रात्रि में करना है। क्या करेंगे, एक दीपक तैयार करेंगे, ठीक है। दीपक आप आटे का तैयार करें, बिना नमक का आटा मड़ाएं, उसका दीपक तैयार करें, उसके अंदर मोली के रंग की बाती लगाएं, सरसों का तेल भी डाल सकते हैं या तो आप घी भी डाल सकते हैं। साथ में लेना है एक लौंग, साथ में लेना है एक लौंग, ये दोनों चीज़ लेकर के आपको पीपल के वृक्ष के वहाँ पर जाना है और ये दीपक जो है, दीपक आपको प्रज्वलित करना है। दीपक का जो मुख होगा वो उत्तर दिशा की तरफ होना चाहिए और आपके हाथ में जो लौंग है, ओम एम रीम क्लीम चामुंडाय विच्चे, इस मंत्र का आप 11 बार 108 बार जाप करके ये जो लौंग है आपको दीपक के अंदर डाल देनी है। इस उपाय को करने से आपके जीवन में धन की वृद्धि होती है। कहीं से भी आपके जीवन में धन आने में कोई भी समस्या आ रही हो, कोई भी रुकावटें आ रही हो, हो सकता है पूर्व भव के कर्म हो जिसके कारण इस भव में धन की प्राप्ति ना हो पा रही हो, तो ऐसी अड़चनें भी इस उपाय से दूर हो जाती है। देवी माँ प्रसन्न होती है, लक्ष्मी जी का वास आज के दिन पीपल के वृक्ष में होता है। ये उपाय आपको सूर्यास्त के बाद करना है, ये भी उपाय आप कभी भी कर सकते हैं। तो ये हो गया दूसरा उपाय। जो उपाय आपको लगते हैं कि हाँ ये हमारे बहुत ही काम के हैं, बहुत ही सिद्ध हैं, तो ये नवरात्रि की दिव्य रात्रि आपको गंवानी नहीं है।
आप कोई भी उपाय करें बड़ी भक्ति भाव से और श्रद्धा से करें। देखिए तीसरा उपाय है वो भी बहुत खास है। आपको दो लौंग के जोड़े लेना है, फूल वाले लौंग के जोड़े लेना है और साथ में लेना है तांबे के पात्र के अंदर जल, ठीक है। अब आपको ये दोनों चीज़ लेकर के भगवान शिव के मंदिर में जाना है। देखो जीवन में बहुत ज़्यादा समस्या है, बहुत ज़्यादा संकट है, ऐसा स्मरण करते हुए कि ये समस्या मेरी दूर हो जाए, ये संकट मेरा दूर हो जाए, ऐसी कामना करते हुए आपको क्या करना है, सबसे पहले जल जो है गणेश जी वाले स्थान पर अर्पित करेंगे, थोड़ा कार्तिकेय जी वाले स्थान पर करेंगे, थोड़ा सा जल आपको माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर जल अर्पित करना है। फिर आपको क्या करना है, जो दो लौंग के जोड़े लेकर के आए हैं वो दो लौंग के जोड़े हाथ में रखना, ओम एम रिम क्लिम चामुंडा विच्चे इस मंत्र का जाप करना, माता को याद करना और इसके बाद ये दोनों लौंग के जोड़े आपको जल के पात्र के अंदर डाल देना है। और उसके बाद आपको ये इस जल से माता पार्वती के हस्तकमल के वहाँ पर आपको जल अर्पित करना है। फिर अंत में पूरा भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको जल अर्पित करना है। ये अर्पित करने से, लौंग वाला जल अर्पित करने से आपके जीवन की समस्या दूर होती है, धन के स्तोत्र खुलते हैं, जीवन में भाग्य का उदय होता है, रूठी हुई किस्मत भी चमकने लगती है। तो इस उपाय को भी आप कर सकते हैं। देखिए वीडियो में हमने आपको पहले ही बता दिया था कि आप ये तीन उपाय करेंगे, चाहे आप घर के बाहर वाला उपाय करें नकारात्मक शक्तियों को दूर करने के लिए, चाहे पीपल के वृक्ष के वहाँ पर करें जो दूसरा उपाय है धन की वृद्धि के लिए, चाहे तीसरा जो है जीवन के संकटों को दूर करने के लिए भगवान शिव के शिवलिंग पर आप ये उपाय करें। लेकिन ध्यान रखना, अंत में आपको आपकी मनोकामना बोलनी है और आपकी जो भी समस्या है, जो भी आपके जीवन के संकट हैं वो दूर हो, ऐसी आपको प्रार्थना करनी है। और अंत में उपाय करने के बाद हाथ जोड़ करके आपको माँ कुष्मांडा को याद करना है। चौथा दिन माँ कुष्मांडा का होता है और 11 बार आपको एक मंत्र एम रीम देवे नमः, एम रीम देवे नमः, देखो स्क्रीन पर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा, इस मंत्र का जाप करना है। बस इतना सा उपाय करना है। ये तीनों में से जो उपाय आपको लगते हैं कि हाँ आप कर सकते हैं वो उपाय आप कर लेना। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।